से सर्च मिला है हर्याना से यह पयरा एठलिटिक्स में शौट पटी खेलाची है है नमस्त है उतहित्टे सी साल की उम्र में पीखनेई के लुए को और आपने दो साल में गोल्मिडलु जीत कर दिखा दिया जरा मैं जुरूर जाना चाहूंगे चमतकार कैसे हूँ आपकी प्रेड़ा क्या है मैं हधियाना से जिला मेंदर रोली से निवास करते हूं और मेरी जिन्दगी में बहुत बड़े तुफान आये हैं लेकिन मेरे बच्पन से सोग था खेलने का लेकिन मुझे मोका नहीं मिला फैमिली में गरीब थे मेरे पापा मां ब्लाइन की तीन बेहने एक बाई है हमारा ब हैं लेकिन तीन मगा बीटे हम पर बहुत अप्चार प्रोने mosook मेरे माशिए हम ने है। सब्पार हुआ सैंट बॉट करतों तो की निम्दगी मैंटीन निया को रहे हैं हैं यड़'momор रास्ता विए सोबने एक रCR across सना में करवाई मेरे से और उनके वज़े से आज मैं नेशनल में एक साल दो साल में मैं गोल्ड मैडल ले चुकी हुआ है कि अपके जीवन की अनेक बात ऐसी है जिसको सुनकर के कोई भी सोचेगा कि आप आगे जाना नहीं छोड़ दो दुनिया में लेकिन आपने कभी हिम्मध हारी अब देश वासी के लिए ग्रोल मोडल है और आपकी दो बेटिया भी है जैसे आपने का अब उनको भी जारा खेल कुट की समझ आ रही है बेवी का भी रूची लेती होगी और वह भी आप से खेल में पुस्ताज करते रहती हैं उनकी रूची क्या है उन बच्चों की अंडर 14 में अब खेलेंगी लेकिन बहुत अच्छी बनेगी वो खिलारी अब भी साइद टो पियार याने में जब गेम होंगे उस दिन सलेगा सर्टी टेबल टैनिस में है मेरी इच्छा है कि मैं मेरी बेटियों को भी खेल में लाके उनका भी जीवन अच्छी तरिके से ब अच्छी बाधा रहे हैं उनसे भी आपको बहुत कुछ शेखने को मिला होगा है सर नहीं मुझे परेयरीट किया है और मैं परवाई है चार चार घंटे की जब में स्टेडियम में नहीं जाते थो गार पकर पकर के ले जाते हैं ठक जाते हैं फिर उन्होंने मेरा होसला बढ लोगों के लिए खेल शुरू करना मुश्किल होता है। आपने साबित कर दिया कि अगर जीतने का जजबा हो तो कोई भी लक्ष असंभव नहीं है। हर चुनोती आपने होस्त लेके आगे हार जाती है। आपका समर्पन पुरे देश को प्रेरित करता है। मेरी तरब से आपको बहुत बहुत सुबकामना है और आपकी बेटियों को आगे ले जाने का आपका जो सपना है वो अवश्य पूरा होगा जिस लगन से आप काम कर रही है। आपकी बेटियों का जीवन भी वैसा ही उजवल बनेगा बेरी तरब से बहुत सुपकामना है और बच्चों को अशिरवाद है कि शर्मिला है हरियाना से यह पैरा एथ्लिक्स में शॉटपट की खिलाड़ी है नमस्ते सर्मिला जी आप हरियाना से हैं तो खेल गुद में तो हर्याना होता ही होता है आपने चौतिस साल की उम्र में खेलों में केरियर शुरू की और आपने दो साल में गोल मेडल भी जीत कर दिखा दिया जरा मैं जुरूर जानना चाहूंगे चमतकार कैसे हूँ आपकी प्रेड़ा क्या है जिला में दर रोली से निवास करते हूं रेवाड़ी में रहती हूं और मेरी जिन्दगी में बहुत बड़े तुफान आये हैं लेकिन मेरा बच्पन से सोग था खेलने का लेकिन मुझा मोगा नहीं मिला फैमिले में गरीब थे मेरे पापा मां ब्लाइंड की तीन बैने एक ब स्पोर्स में है लेकिन तीन उसता नहीं मिला सर मुझे तो शेकंड मेरिज के बाद मुझे खेल स्पोर्स में हमेरे एक सब्सक्राइब अज़ें वह भाई मेरे से और उनके वज़े से आज मैं नेशनल में एक साल दो साल में मैं गोल्ड मैडल ले चुकी हुए हुए अपके जीवन की अनेक बात ऐसी है जिसको सुन करके कोई भी यह सोचेगा कि आप आगे जाना नहीं छोड़ दो दुनिया में लेकिन आपने कभी हिम्मध हारी नही सब्सक्राइब लेकिन बहुत अच्छी बनेगी वह खिलादी अब भी साइद टोप मेरी इच्छा है कि मेरी बेटियों को भी खेल में लाके उनका भी जीवन अच्छी तरिक्के से बनाओं क्योंकि जो जैने जैले हैं यो बच्चों पेना आए आपके जो कोच्छ है टेक्चन जी वो भी परवेंपियन रहे हैं उनसे भी आपको बहुत को सिखने को मिला होग हाँ सर उन्होंने ही मुझे परेरीत किया है और मेरी इच्छार गंटे की जब में स्टेडियम में नई जाते तो गार पकर पकर केले जाते थे ठक जाते थी फिर उन्होंने मेरा होसला बढ़ाया कि आर मत मानना जितनी मैनत करेगी उतना फल तेरे आगे आएगा मैनत पे धा सर मेराजी आपने जिस उम्रह में खेलने की सोची उसमें बहुत से लोगों के लिए खेल शुरू करना मुश्किल होता है आपने साबित कर दिया कि अगर जीतने का जज़बा हो तो कोई भी लक्ष असंभव नहीं है हर चुनौती आपके होस्त लेके आगे हार जाती है आपका समर्पांक पुरे देश को प्रेदित करता है मेरी तरह से आपको बहुत बहुत सुब कामना है और आपकी बेटिओं को आगे ले जाने का आपका जो सपना है वो अवश्य पूरा होगा जिस लगन से आप काम कर रही है आपकी बेटियों का जीवन भी वैसाई उजवल बनेगा मेरी तरब से बहुत सुब कामना है और बच्चों को अशिरवाद है